हेलो गाइस, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं east bengal fc के नए फॉरेन स्ट्राइकर के बारे में। तो गाइस डिटेल्स में बात करूंगा, लेकिन आगे बढ़ने से पहले मैं आप सभी से छोटा सा रिक्वेस्ट करना चाहता हूं कि अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब अगर नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बेल आइकॉन को भी प्रेस कर दीजिए, क्योंकि ऐसे ही इंडियन फुटबॉल से रिलेटेड डेली अपडेट्स आप सभी को मेरे इस चैनल पर देखने को मिल जाएगा। तो guys East Bengal FC management, जैसे कि आप सभी को पता है, अपने इन्वेस्टर को लेकर काफ़ी ज़्यादा बिजी है और मैंने आप सभी को लास्ट वीडियो में बताया था कि east bengal fc management के हाथों में एग्रीमेंट पेपर जो है नए इन्वेस्टर इमामी ग्रुप का वो पहुंच चुका है और एग्रीमेंट पहुंच चुका है, यानी कि ऑलमोस्ट सब कुछ सही जगह पे चल रहा है जैसा east bengal fc management को चाहिए। और मैं आप सभी के जानकारी के लिए एक बात और बता दूं कि आज east bengal fc management और इमामी ग्रुप मैनेजमेंट के बीच मीटिंग है और मीटिंग का जो भी रिजल्ट होगा मैं आप सभी को बता दूंगा। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं अपने मेन टॉपिक के बारे में। तो guys East Bengal FC management के तरफ से ऐसा पता चल रहा है कि east bengal fc management ने Nerjus Valskis को अप्रोच किया है अपनी टीम में साइन करने के लिए। तो गाइस Nerjus Valskis हाल ही में चेन्नई एफसी के साथ छोड़ चुके हैं और रिलीज ले चुके हैं और चेन्नई एफसी भी इनको जाने दिया है, रिटर्न नहीं किया है। तो Nerjus Valskis ने आईएसएल 90-20 के सीजन में गोल्डन बूट अवार्ड जीता था और काफी खतरनाक स्ट्राइकर है, डी स्ट्राइकर है। यानी कि guys Nerjus Valskis D box में काफी ज्यादा खतरनाक हो जाता है, स्पेशली हेडर से। तो east bengal fc management ने Nerjus Valskis को टारगेट किया है। तो ओगबेचे को भी टारगेट किया था east bengal fc management ने, लेकिन guys Ogbeche east Bengal FC के हाथ से निकल चुके हैं और बहुत सारे खिलाड़ियों के साथ तो वैसे भी east bengal fc management बातचीत कर रही है, तो हो सकता है Nerjus Valskis के साथ भी बातचीत कर रही हो east bengal fc management, क्योंकि गाइस अभी तक ऑफिशियली इसके बारे में कुछ भी अपडेट नहीं है, बट एक ट्रांसफर मार्केट में र्यूमर है कि Nerjus Valskis East Bengal FC के टारगेट में है और होना भी चाहिए, क्योंकि guys East Bengal FC management चाहती है कि स्ट्रॉन्ग टीम बनाना और स्ट्रॉन्ग टीम बनने के लिए एक बहुत ज़्यादा खतरनाक स्ट्राइकर का होना काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी होता है। तो गाइस इस ट्रांसफर न्यूज़ को लेकर आप क्या सोचते हो, क्या Nerjus Valskis East Bengal FC के लिए सही रहेंगे या फिर कोई अदर फॉरेन स्ट्राइकर के पीछे east bengal fc management को जाना चाहिए? आप अपना राय जरूर कमेंट सेक्शन पर बताना। तो चलिए गाइस फिलहाल ये वीडियो में इतना ही था। आशा करता हूं कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा और अच्छा लगा है तो प्लीज़ लाइक करो, शेयर करो अपने दोस्तों के साथ, और अभी तक आपने हमारे चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके साथ में बेल आइकॉन को भी प्रेस कर दो। तो चलिए गाइस अब हम मिलते हैं अपने दूसरे वीडियो में।